क्या आपका भी makeup केकी हो जाता है? लगाते हुए तो बहुत बढ़िया लगता है बट लंबे समय तक स्टे ही नहीं करता। जब makeup लगाते हैं कुछ ही देर में फेस ड्राई लगने लग जाता है, जिससे होता क्या वो फ्लेक्स आ जाता है और makeup की सारी लुक ही खत्म हो जाती है। इसके अलावा कई लोगों की ये भी दिक्कत होती है कि जब हम makeup करते हैं ना, फेस पे बढ़िया वाला ग्लो ही नहीं आता। अगर आपकी भी इन चारों में से कोई भी प्रॉब्लम है तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए बनाई गई है। जब भी हम makeup करते हैं, हमारा पीछे क्या चल रहा है प्रोसेस उस पर डिपेंड करता है कि हमारा makeup कितना स्टे करेगा, makeup पे ग्लो कितना आएगा, या फिर हमारी स्किन ड्राई होगी या नहीं होगी। हम आपको बताएंगे आप कैसे अपनी स्किन को प्रिपेयर कर सकते हो ताकि जब आप makeup करो ग्लो नेक्स्ट लेवल का ही आए। एक चीज़ मैं आपको बिल्कुल क्लियरली बता देता हूँ, जितने मर्जी महंगे प्रोडक्ट्स ले लो, प्रोफेशनल प्रोडक्ट्स ले लो, makeup आर्टिस्ट के ब्रांड्स ले लो, बट अगर आप अपनी स्किन को प्रिपेयर नहीं करोगे तो ग्लो नहीं आ सकता। जो हमारी स्किन है ना, आप एक बात समझो, makeup तो आपकी स्किन पे ही होना है ना। अगर स्किन ही डल होगी, डेड होगी, क्लॉग पोर्स होंगे, ब्लैक हेड्स हो रहे होंगे, तो ग्लो कहाँ से नजर आ पाएगा। हम आपको ऐसे बेसिक स्टेप्स बताने वाले हैं जो आपको अपने makeup से पहले फॉलो करने ही करने हैं, और अगर आप नहीं फॉलो करोगे, यकीन मानो आपकी डिजायर्ड लुक, वो flawless makeup आपको नहीं मिल सकता। सिर्फ यही नहीं, फ्लॉलेस लुक की तो हम बात कर ही नहीं रहे, makeup स्टे ही नहीं करेगा। और एक चीज़ मैं सच्चाई बता देता हूँ, makeup उस वक्त तो बहुत बढ़िया लगता है, बट अगर वो स्टे ना करे ना, बहुत जल्दी स्मज हो जाए, तो वो उतना ही बुरा भी लगता है। तो आपने हमारे बताए गए स्टेप्स पूरे दिल से फॉलो करने हैं और आपका जो makeup का लुक आएगा वो नेक्स्ट लेवल का ही आएगा और नेक्स्ट लेवल तक वो स्टे भी करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं how to prep your skin before makeup. Number one, face cleansing. अब एक चीज इमेजिन करके देखो, एक डर्टी चीज पे अगर आप makeup करोगे तो ग्लो कहां से नजर आएगा। आपका फेस प्रॉपरली क्लीन होना चाहिए, पोर्स प्रॉपरली क्लेंज होने चाहिए, और वो हो सकता है एक बढ़िया क्लेंजर से या बढ़िया फेस वॉश से। और सबसे सही बात बताऊं, डबल क्लेंजिंग करोगे तो और ही बढ़िया ग्लो आएगा। पहले आप फेस वॉश कर लो, फिर क्लेंजिंग मिल्क से साफ कर लो। बट अगर दो स्टेप फॉलो नहीं करने, एक बढ़िया सा फेस वॉश लो और प्रॉपरली अपने फेस को मसाज करके सर्कुलर मोशन में क्लेंस करो। इससे होगा क्या, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा, एक्स्ट्रा डर्ट होगा, आपके पोर्स के अंदर जो ट्रैप डस्ट है जो एक्सटर्नल रीजन की वजह से आ जाता है, वो प्रॉपरली निकल जाएगा और आपकी स्किन प्रिपेयर हो जाएगी अगले स्टेप्स के लिए। Number two, exfoliating your face. अगर आपकी आदत है कि आप हफ्ते में एक या दो बार एक्सफोलिएट करते हो एक स्क्रब के साथ, फिर तो आपको इस स्टेप की कोई जरूरत नहीं, आपके पोर्स ऑलरेडी क्लेंस होंगे। बट अगर आपको आदत नहीं है और makeup आप कभी-कभी करते हो या एक्सफोलिएशन नहीं करते, तो स्क्रबिंग आपको करनी ही करनी है अपने makeup से पहले। आपने जैसे फेस वॉश किया, आपका फेस नॉर्मली तो क्लीन हो गया, बट फिर भी बहुत सा ऐसा डस्ट होता है जो ट्रैप्ड होता है आपके पोर्स के अंदर, और वो एक स्क्रब ही निकाल सकता है। एक बढ़िया सा कोई भी स्क्रब लाओ, मेक श्योर करना ज़्यादा हार्ड ग्रैन्यूल्स ना हो, वरना वो स्किन को डैमेज कर सकते हैं। अब हल्के हाथों से आपने उससे मसाज करना है। एक्स्ट्रा फोकस करो अपने नोज पे, फोरहेड पे, चिन पे। हमारे ये जो एरिया होता है ना, बेसिकली टी जोन जो हमारा होता है, सबसे ज़्यादा डस्ट ट्रैप्ड होता है हमारे टी जोन पे, और ब्लैक हेड और वाइट हेड भी होते हैं। तो जब आप उस पर स्क्रबिंग करोगे, जितना भी डेड स्किन है, ब्लैक हेड्स है, वो प्रॉपरली रिमूव हो जाएगा और आपके पोर्स क्लेंज हो जाएंगे, जिससे makeup का भी ग्लो नेक्स्ट लेवल पे आएगा। Step number three, toning.
टोनिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, स्पेशली जब जब आप क्लेंजिंग करते हो। अब आपने फेस वॉश किया है, स्क्रबिंग किया है या कोई भी क्लेंजिंग किया है, तो टोनिंग बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है। उसका रीज़न बता देता हूँ। जब जब आप क्लेंजिंग करते हो, एक्सेस ऑयल तो हट जाता है, आपको लगता है फेस बिल्कुल क्लीन हो गया, बट उसके साथ नेचुरल ऑयल भी निकल जाता है, जिससे स्किन का पीएच बैलेंस थोड़ा हिल सा जाता है और फेस हमारा ड्राई लगने लग जाता है। तो जब हम टोनिंग करते हैं वो हमारी स्किन को प्रोटेक्ट कर कर रखता है, मॉइस्चराइज करता है और स्किन का पीएच बैलेंस हेल्दी कर देता है। सिर्फ यही नहीं, जो हमारे ओपन पोर्स होते हैं ना, उसको टाइटन अप करने का काम भी करता है, जो कि ओपन हो जाते हैं हमारे ड्यूरिंग क्लेंजिंग। तो आपने टोनिंग कभी भी स्किप नहीं करनी, makeup कर रहे हो नहीं कर रहे डज नॉट मैटर, बट जब जब आप अपना मुंह धोते हो एक अच्छा टोनर उसके ऊपर लगाना ही लगाना है। ज़्यादा एक्सपेंसिव टोनर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, कोई दिक्कत नहीं है। Rose water as basic as it can get, एक रोज़ वाटर खरीदो बढ़िया सा और कॉटन पे लगा के डैप डैप कर लो अपने फेस पे, जो एक्स्ट्रा उसको हटा दो और आपकी स्किन में जाने दो। आपकी टोनिंग भी प्रॉपरली हो जाएगी, स्किन मॉइस्चराइज भी हो जाएगी। Number four, moisturising your face. अब मॉइस्चराइजिंग आप किसी भी चीज़ से कर सकते हो, एक सिरम से कर सकते हो, फेस ऑयल से कर सकते हो या एक मॉइस्चराइजर से कर सकते हो, जो भी प्रोडक्ट आपका फेवरेट है। आजकल बहुत बढ़िया बढ़िया प्री makeup सिरम्स भी आ गए हैं, वो भी लगा सकते हो। इसके अलावा इल्यूमिनेटिंग मॉइस्चराइजर्स भी आ गए हैं, जिनको हम बोलते हैं टिंटेड, थोड़ा सा ग्लो होता है उसके अंदर। कई ब्रांड्स बनाता है, शुगर में भी आता है, कलर बार में भी आता है, और जो लैक्मे की लूमी क्रीम आई है वो भी काफ़ी सिमिलर है इल्यूमिनेटेड मॉइस्चराइजर के जैसी। तो जब आप इसको लगाते हो आपका फेस प्रॉपरली मॉइस्चराइज हो जाता है। एक मैं आपको प्रो टिप वैसे देता हूँ, जब आप टोनिंग करते हो, हल्का सा मुंह आपका जब गीला होता है टोनर से, उसके ऊपर इमिडिएटली सीरम या मॉइस्चराइजर लगा लो। उससे होगा क्या, जो प्रोडक्ट है वो आपकी स्किन में ज़्यादा डीपर जाएगा और ज़्यादा बेनिफिट देगा, आपकी स्किन को ज़्यादा बढ़िया मॉइस्चराइजिंग देगा। कभी भी ट्राई कर कर देख लेना। हल्के गीले मुंह पे जब हम सीरम लगाते हैं ना, बहुत हल्के गीले मुंह पे, तो सीरम बहुत ज़्यादा डीपर जाता है और बहुत ज़्यादा फायदा देता है। और जब आप मॉइस्चराइजिंग करोगे आपका जो makeup है वो बिल्कुल भी केकी नहीं होगा, स्मूथ हो जाएगा। बल्कि चाहे स्किन ऑयली हो या हो ड्राई, आपको हमेशा मॉइस्चराइज करना है। अगर स्किन ऑयली है, एक ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर ले लो, मार्केट में बहुत बढ़िया ऑप्शन आते हैं। नहीं पसंद कर पाते हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हम डिलीवर करेंगे आपके डोर स्टेप पे आपकी स्किन टाइप वाला मॉइस्चराइजर। और रही बात ड्राई स्किन की, फिर तो बहुत बढ़िया बढ़िया ऑप्शन है। कोई भी एक बढ़िया सा हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर ले लो और उसको रेगुलरली अप्लाई करो, चाहे makeup कर भी रहे हो या नहीं भी कर रहे। नंबर फाइव, प्राइमर। अब हमारे स्टेप्स तो खत्म हो गए स्किन केयर के, बारी आती है थोड़े से makeup के स्टेप्स की। प्राइमर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार मेरे पास क्वेश्चन आता है जब मैं शॉप पे बैठा हूँ, प्राइमर तो मैं लगाता नहीं, मॉइस्चराइजर से काम हो जाएगा। इसका जवाब है बिग नो। प्राइमर का काम सिर्फ एक प्राइमर ही कर सकता है। जब आप प्राइमर लगाते हो, जो आपके ओपन पोर्स है ना वो फिलअप हो जाते हैं, जो रिंकल्स हैं वो फिलअप हो जाते हैं, जिससे आपकी स्किन बिल्कुल ही स्मूथ हो जाती है और फाउंडेशन की ग्रेस बहुत ही बढ़िया आती है। सिर्फ यही नहीं, जो हमारा makeup होता है उसके अंदर होते हैं बहुत से केमिकल, तो एक प्राइमर आपकी स्किन को प्रोटेक्ट कर कर भी रखता है और इसके अलावा आपके makeup को लॉन्ग स्टे बनाता है। आप कभी भी एक बार टेस्ट कर कर देख लेना, एक बार प्राइमर लगाओ और makeup करो और दूसरी बार बिना प्राइमर के makeup करके देखो, आपका makeup जल्दी केकी हो जाएगा जब आपने प्राइमर नहीं लगाया। उसका रीज़न ये है, जो प्राइमर है ना वो आपके makeup को पकड़ करके रखता है, होल्ड कर कर रखता है। सिर्फ यही नहीं, आपका जो एक फेस है उसको एक स्मूथ सा कैनवस बना देता है, ताकि उसके ऊपर makeup जो हो वो अलग ही लेवल का फिनिशिंग दे और ग्लो अलग ही लेवल का आए। Step number six, prep your lips. हमारी फेस की प्रेपरेशन कभी कंप्लीट हो ही नहीं सकती बिना हमारे लिप्स के। जब आप लिपस्टिक लगाते हो makeup की असली ग्रेस तभी ही आती है, और अगर आपके लिप्स ड्राई हो रहे होंगे ना, कभी लिपस्टिक की फिनिशिंग नहीं आती। आपने मेक श्योर करना अपने लिप्स को हल्का फुल्का एक्सफोलिएट करो लिपस्टिक लगाने से पहले। अब वो आप कैसे कर सकते हो, हनी लो, शुगर लो, मिला के स्क्रबिंग कर सकते हो, या अगर आपके पास लिप स्क्रब है उससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता। हल्की फिंगर से मसाज करो और रिंस कर दो, आपके लिप्स से जितना भी डेड स्किन है, फ्लेकी स्किन है, हट जाएगी। और इसके बाद आपने लगाना है लिप प्राइमर। लिप प्राइमर उतना ही ज़रूरी होता है जितना होता है फेस प्राइमर। वो एक कलरलेस और एक मतलब उसमें कोई मॉइस्चर नहीं होता, वो मेक श्योर करता है आपकी लिपस्टिक की फिनिशिंग बढ़िया है, बट आपकी लिपस्टिक को केकी नहीं होने देता, स्मज नहीं होने देता बहुत जल्दी। और वो जो लाइंस आ जाती है ना आपकी लिपस्टिक में, आजकल वैसे ही इतनी मैट लिपस्टिक है, तो एक लिप प्राइमर मेक श्योर करता है आपकी लिपस्टिक में वो क्रैक्स भी ना आए, चाहे जितनी मर्जी मैट लिपस्टिक आप यूज करते हो। बस अब आपकी स्किन बिल्कुल ही तैयार है बढ़िया वाले makeup के लिए। दो टिप और आपको मैं देता हूँ जिससे आप अपने makeup को लॉन्ग से भी बना पाओगे और makeup को फ्रेश भी लग पाओगे। आपको करना कि जब आपका makeup पूरा कंप्लीट हो गया ना, एक सेटिंग स्प्रे ले सकते हो। सेटिंग स्प्रे आपने टॉप पे स्प्रे करनी है। अब आपकी स्किन टाइप कैसी है उसके अकॉर्डिंग आप एक सेटिंग स्प्रे ले सकते हो। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप एक ड्यूई वाला ले सकते हो, सेटिंग स्प्रे बहुत बढ़िया रहता है। बट अगर आपकी स्किन ऑयली और आप एक मैट फिनिश चाहते हो तो आप एक मैट वाला सेटिंग स्प्रे ले सकते हो। वो आपकी स्किन को प्रॉपरली मैट कर देगा और makeup का स्टे बढ़ा देगा। इसके अलावा लूज पाउडर्स बहुत बढ़िया रहता है जब लॉन्ग से makeup की बात आती है। आप उसको बस डैप डैप कर लो makeup फिनिश होने के बाद और आपका makeup लॉन्ग से रहेगा। और अगर आप चाहते हो, जैसे टचअप के लिए मैं आपको बताता हूँ कि makeup हमारा जैसे हल्का फुल्का डल लगने लग गया तो भी यही टिप आपने फॉलो करना है, सेटिंग स्प्रे और लूज पाउडर। जब लग रहा है मेरा फेस डल हो रहा है, दूर से बस आपने makeup सेटिंग स्प्रे स्प्रे किया और आपका makeup बिल्कुल ही फ्रेश हो जाएगा। या फिर लूज पाउडर या फिर कॉम्पैक्ट पाउडर, बस हल्का सा डैप डैप कर लो और आपका makeup as fresh as ever हो जाएगा। आपका फेस ऐसे लगेगा जैसे जस्ट अभी अभी makeup कर कर आए हो। आज ही इन टिप्स को फॉलो करो और फ्लॉन्ट करो अपना बढ़िया वाला makeup. ये टिप्स अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जो लगते तो बहुत बढ़िया जब घर से निकलते हैं, बट कुछ ही देर में makeup स्मज होने लग जाता है। क्या पता ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कोई भी प्रोडक्ट खरीदना आप डायरेक्टली हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सारे नंबर मिल जाएंगे। कोई भी प्रोडक्ट चाहिए हो डिलीवर हो जाएगा आपके डोर स्टेप पे। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva. Good.